इस क्वेश्चन में हम सबसे पहले वेल्जली के बारे में कुछ कॉमन सी बातें पढ़ेंगे। लॉर्ड वेल्जली वर्ष सत्रह सौ अठानवे से अठारह सौ पाँच तक भारत का गवर्नर जनरल रहा था। वह भारत आया तब तक अंग्रेज़ों ने प्रमुख भारतीय शक्तियों के साथ संघर्ष को टालते हुए नए क्षेत्र व विपुल संसाधन प्राप्त कर लिए थे। समय के साथ उन्हें सुदृढ़ भी कर लिया था। शक्तिशाली मराठा और मैसूर राज्य की शक्ति में तीव्र ह्रास को देखते हुए वेल्जली ने अधिक से अधिक राज्यों को ब्रिटिश नियंत्रण के लाने का निर्णय लिया। इस हेतु उसने सहायक संधि, पहले से अधीनस्थ शासकों के क्षेत्रों का अधिग्रहण और प्रत्यक्ष युद्धों जैसी विस्तारवादी नीतियों का सहारा लिया। मतलब सत्रह सौ निन्यानवे टीपू सुल्तान की मृत्यु के बाद मैसूर साम्राज्य और 1805 के आसपास तक मराठा साम्राज्य का पतन हो चुका था। इसके लिए सहायक संधि जिसके पास अपना पुत्र नहीं था, उसको सहायक संधि स्वीकार करनी होती थी। और नहीं, सहायक संधि में क्या था, राज्यों को ब्रिटिश सेना प्रदान की जाती थी जो राज्य की रक्षा करती थी, उसका खर्च एक राजा ही उठाता था। दूसरी है, क्योंकि जो दत्तक पुत्र की व्यवस्था वो तो डलहौजी की लैप्स नीति के तहत थी। सहायक संधि की प्रणाली के बारे में वेल्जली ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सर्वोच्च सत्ता के रूप में बनाए रखने हेतु पहले से चले आ रहे तरीकों का प्रयोग किया, क्योंकि सहायक संधि इससे पहले भी डुप्ले द्वारा चलाई गई थी, जो कि फ्रांसीसी सेनापति था, जिसके तहत भारतीय शासकों द्वारा भुगतान किए जाने पर उन्हें ब्रिटिश सेना द्वारा संरक्षण प्रदान किया जाता था। सहायक संधि के तहत क्या क्या होता था, एक ब्रिटिश सेना रखनी होती थी जिसका सारा खर्चा रा, राज्य को ही चुकाना पड़ता था, और राज्य के दरबार को राज्य राज्यों को अपने दरबार में एक ब्रिटिश रेजिडेंट को नियुक्त करना होता था। ब्रिटिश स्वीकृति के बिना किसी भी यूरोपीय को रोजगार की अनुमति नहीं होती थी। गवर्नर जनरल से सलाह लिए के बिना किसी भी भारतीय शासक के साथ संधि नहीं करनी होती थी। इसके बदले में ब्रिटिश सरकार द्वारा सहायक संधि राज्य और शासक को आंतरिक और बाह्य दोनों तरह से शत्रुओं को से सुरक्षा प्रदान करती थी और संबंध राज्य के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप नहीं करना था। अंग्रेजों को लाभ क्या हुआ, इससे एक बड़ी सेना तैयार होगी जो जिसका खर्च भी भारतीय राज्यों को ही चुकाना पड़ता था। स्वयं के प्रदेश से दूर रह जाकर युद्ध कर पाना भी संभव हुआ। संबंध राज्य की रक्षा, बाहरी मामलों को नियंत्रित करना, शासकों का तख्तापलट करना और वहाँ पर तैनात बलों के माध्यम से उस पर आधिपत्य स्थापित करना। दूसरा था, पहला जिस प्रकार हमने सहायक संधि पढ़ी, दूसरा क्या था, क्षेत्रों का अधिग्रहण। यदि कोई भारतीय शासक सहायक संधि प्रणाली के तहत आवश्यक भुगतान करने में विफल रहता तो उसके क्षेत्र को दंड, उसके क्षेत्र का एक हिस्सा दंड के रूप में स्वीकार कर लिया जाता था। इसके प्रभावी रूप से भारतीय शासकों की संप्रभुता को छीन लिया और उस उन्हें अंग्रेज़ों के अधीन कर लिया। सहायक संधि के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी ने हैदराबाद, अवध, कर्नाटक, सूरत आदि क्षेत्रों पर आधिपत्य स्थापित किया। तीसरा है प्रत्यक्ष युद्ध। जिस प्रकार अगर हम देखें तो प्रत्यक्ष युद्ध में क्या था? चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, जो टीपू सुल्तान के साथ हुआ था, और द्वितीय मराठा युद्ध, जिसमें मराठा का पतन लगभग हो चुका था। अगर हम देखें प्रथम अंग वेलजली द्वारा प्रत्यक्ष युद्ध की नीति को अपनाया गया, जैसे टीपू सुल्तान के युद्ध, चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध, जिसमें टीपू सुल्तान की हार हुई और मृत्यु भी हो गई, क्योंकि वह सहायक संधि के लिए सहमत नहीं था। टीपू सुल्तान नियंत्रित राज्य के आधे हिस्से को ब्रिटिश और हैदराबाद के निजाम के बीच विभाजित कर दिया था। शेष राज्य मूल शासक और राजा को वापस कर दिया गया, जिन पर नई सहायक संधियाँ आरोपित की गई। दूसरा क्या था? द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान वेलजली के नेतृत्व में अंग्रेज़ों द्वारा सिंधिया और भोंसले की संयुक्त सेना को पराजित कर कर दिया गया था और उन पर सहायक संधि आरोपित कर दी गई थी। पेशवा भी पूरी तरह से अंग्रेज़ों के नियंत्रण में आ गया था। उत्तर भारत में अंग्रेज़ों ने अलीगढ़, दिल्ली, आगरा पर अधिकार कर लिया था, लेकिन वेलजली की विस्तारवादी नीति ईआईसी के लिए महँगी साबित हुई, क्योंकि कंपनी का कई गुना कर्ज बढ़ गया था। इसके लाभ में तेज़ी से गिरावट आई और इसके अतिरिक्त कंपनी भारत में अपने आप को मजबूत बनाना और लाभ प्राप्त करना चाहती थी। परिणाम स्वरूप वेलजली को भारत से बुला लिया गया। हालाँकि वेलजली की नीतियों ने भारत में ईआईसी को एक सर्वसत्ता के रूप में स्थापित करने में सहायता प्रदान की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समझाइए कि किस प्रकार भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रकृति को अंग्रेज़ों के औपनिवेशिक हितों द्वारा आकार प्रदान किया गया। देखो, आपको समझते हैं, समझाइए किस प्रकार भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रकृति को अंग्रेज़ों के हितों को आकार प्रदान किया गया। जो भारत की अर्थव्यवस्था की जो प्रकृति है कैसी है, पूंजीवादी थी या समाजवादी थी या साम्यवादी थी, हमको पता है। अर्थव्यवस्था की जो प्रकृति है उसको अंग्रेज़ों के औपनिवेशिक हितों हितों द्वारा किस प्रकार आकार प्रदान किया गया। मतलब भारत की जो अर्थव्यवस्था उसकी प्रकृति को इस प्रकार बना दिया कि उससे भारत अंग्रेज़ों के औपनिवेशिक हित साकार हो सके। अंग्रेज आरंभ में एक व्यापारी कंपनी के रूप में भारत आए थे। हालाँकि भारत में अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए उनकी प्रशासनिक आर्थिक गतिविधियाँ, आर्थिक नीतियाँ उनके शासन के दौरान प्राय परिवर्तित होती रहती थी, परंतु उन्होंने कभी भी अपने मुख्य उद्देश्यों से ध्यान विचलित नहीं किया। उनका मुख्य उद्देश्य कंपनी के मुख्य लाभ में वृद्धि करना, अपनी संपत्ति के लाभ प्रदायता में वृद्धि करना और भारत पर ब्रिटिश नियंत्रण को सुदृढ़ करना शामिल था।
इन गतिविधियों ने भारतीय अर्थव्यवस्था की प्रकृति को भी अपने हितों की पूर्ति के रूप में ही परिवर्तित कर लिया। निवल निर्यातक से निवल आयातक। चार्टर एक्ट अठारह में एक मुखीय व्यापार और एक व्यापार नीति का भी प्रावधान किया गया, जिसमें सस्ती ब्रिटिश वस्तुओं के भारतीय बाज़ार में अत्यधिक प्रभाव हुआ। मतलब अठारह तेरह के चार्टर में क्या हुआ? एक पक्षीय मतलब इंग्लैंड से जो वस्तुएँ आती थी उसको टैक्स मुक्त कर दिया और जो भारत से इंग्लैंड में वस्तुएँ निर्यात होती थी उस पर अत्यधिक टैक्स लगाया गया, जिसके कारण क्या हुआ, जो इंग्लैंड की वस्तुएँ सस्ती हुई और भारत के बाज़ारों में बहुत मात्रा में उतरने लगी, जिसका, जिसके साथ भारतीय उत्पाद प्रतिस्पर्धा करने में असक्षम थे और भारतीय जो उद्योग धंधे धीरे धीरे टफ, ठप टफ, ठप हो गए। इसके तहत अत्यधिक शुल्क के अधिरोपण द्वारा भारतीय उत्पादों के यूरोपीय बाज़ार में प्रवेश को भी प्रतिबंधित कर दिया गया। इस प्रकार भारतीय निर्मित वस्तुओं के आपूर्तिकर्ता के स्थान पर निर्मित वस्तुओं के विक्रय हेतु एक बाज़ार बन गया, क्योंकि ब्रिटिश उत्पादों की मांग अधिक बढ़ने लग गई। कच्चे माल की आपूर्ति। अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय किसानों को खाद्यान्नों के फ़सलों के स्थान पर नकदी फ़सलों उगाने के लिए बाध्य किया और उन्हें उनकी उपज का, उन्हें उनकी उपज अंग्रेज़ों को विक्रय करने हेतु भी विवश किया गया। इस प्रकार भारतीय ब्रिटिश उद्योगों के लिए केवल कच्चे माल के आपूर्तिकर्ता की स्थिति में पहुँच गया। विऔद्योगिकरण, शासकीय संरक्षण की समाप्ति और निर्यात में गिरावट के कारण भारतीय कारीगर और हस्तशिल्पियों का पतन हो गया। इसके अतिरिक्त पारंपरिक आजीविका की अस्तित्व हुई, किंतु इसके साथ औद्योगिकरण की प्रक्रिया आरंभ नहीं हुई। परिणामस्वरूप भारत में ऐसे समय में भी औद्योगिकरण हुआ जब यूरोप में एक तीव्र औद्योगिक क्रांति का सूत्रपात हो रहा था। ग्रामीकरण। विऔद्योगिकरण के कारण अनेक शहरों का पतन हुआ। कारीगरों, दस्तकारों जैसे श्रमिकों ने अपनी वृत्तियों को त्याग दिया और गाँवों की ओर पलायन किया, कृषि कर्म को अपनाया। इससे भूमि पर दबाव बढ़ गया। मतलब क्या हुआ, जो शहरों में उद्योग थे उनका पतन होने के कारण जो शहरी लोग थे वो श्रमिक थे, वो अपनी वृत्तियों को त्याग कर गाँव में की ओर पलायन कर गए और कृषि को द्वारा अपनाया। इससे भूमि पर दबाव बढ़ गया। भारतीय कृषि का वाणिज्यकरण जो पहले क्या था, सिर्फ़ खाद्यान्न फ़सलों के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाता था, लेकिन अंग्रेज़ों ने अपने हितों की पूर्ति के लिए जो नकदी फ़सल थी, जिस प्रकार नील की खेती कह सकते हैं, जूट, कपास, जिसकी मांग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिक थी, उसकी खेती को बढ़ाकर बढ़ावा दिया, जो केवल उनके हितों को ही पूरा करता था। परिवहन और संचार का नेटवर्क का जाल फैला दिया अंग्रेज़ों ने, जिससे वो अपनी वस्तुओं को भारत में निर्यात कर सकते थे और भारत की वस्तुओं को विदेशों में भेजने पर प्रतिबंध लगा दिया था। विदेशी पूंजी के निवेश हेतु हजारक क्षेत्र उच्च लाभ की संभावना, सस्ते श्रम की उपलब्धता, सस्ते और सुगमता से उपलब्ध कच्चे माल, भारत में तैयार बाजार की उपलब्धता ने ब्रिटिश पूंजी को आकर्षित किया। आर्थिक विकास, भारत से ब्रिटेन की ओर पूंजी का भी निकास जिस प्रकार वेतन, ब्याज, लाभांश आदि के रूप में होता था, इससे भारत में पूंजी निर्माण की प्रक्रिया मंद हुई, जबकि उसी समय ब्रिटिश अर्थव्यवस्था तीव्र गति से विकास हुआ। आर्थिक मुद्दों पर राष्ट्रवादी आंदोलन ने भारतीयों की मानसिकता पर अंग्रेजों के इस वैचारिक आधिपत्य को कमजोर करने का कार्य किया कि ब्रिटिश शासन भारत के हितों हितों में है। इसके अतिरिक्त इसने भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान बौद्धिक अशांति को उत्तेजित किया और राष्ट्रीय चेतना को उभारा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, होम रूल आंदोलन के उद्देश्य, होम रूल आंदोलन के उद्देश्य और भारत के स्वतंत्रता संग्राम संघर्ष में इसके प्रमुख योगदान पर प्रकाश डालिए। और 1919 तक यह आंदोलन मृत पर्याय क्यों हो गया? मतलब हमको ये बताना है कि 1919 तक होम रूल आंदोलन लगभग समाप्त हो चुका था। क्यों? क्योंकि जो एनी बेसेंट थी वापस अपने देश चली गई और जो बाल गंगाधर तिलक थे उन्होंने संन्यास ले लिया था राजनीति से। और इसके बारे में पढ़ेंगे, पहले तो होम रूल के बारे में पढ़ सकते हैं। होम रूल लीग आंदोलन 1916 से 18 का नेतृत्व महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश बरार में बाल गंगाधर तिलक चला, बाल गंगाधर तिलक द्वारा चलाया गया और शेष भारत में एनी बेसेंट द्वारा, मतलब महाराष्ट्र, कर्नाटक, बंगाल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और बरार। महाराष्ट्र में बॉम्बे में नहीं था और बाकी भारत में एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया। यह आंदोलन आयरिश होम रूल आंदोलन से प्रेरित था। इसके क्या उद्देश्य थे? इसका उद्देश्य पूर्णतः स्वतंत्रता संग्राम नहीं था, आपको याद रखना है। इसका उद्देश्य है स्वशासन प्रदान करना और तिलक द्वारा स्वराज के साथ साथ भाषी राज्यों के गठन और मातृत्व में शिक्षा प्रदान करने की मांग की गई। तिलक ने क्या किया था? मतलब भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की और वहाँ पर शिक्षा मातृभाषा में देने की मांग की थी। तिलक ने सरकार को अपदस्थ किए बिना अहिंसक तरीके से प्रशासन में सुधार रख करने का लक्ष्य रखा। तिलक ने सरकार को अपदस्थ किए बिना अहिंसक तरीके में प्रशासन सुधार करने का लक्ष्य रखा। और हमारा नेक्स्ट था, तिलक और एनी बेसेंट दोनों राजनीतिक शिक्षा और राष्ट्रवादी राजनीतिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में देखो इसका पहला पार्ट क्या था, होम रूल लीग के बारे में इंट्रोडक्शन। इसके उद्देश्य क्या थे हमने पढ़ लिया कि स्वशासन हो गया या भाषी आधार पर राज्यों का गठन हो गया, मातृभाषा में शिक्षा देना। तीसरा उद्देश्य था तिलक ने सरकार को अपदस्थ किए अहिंसक तरीके से प्रशासन में सुधार करने का लक्ष्य रखा। और चौथा था तिलक और एनी बेसेंट दोनों राजनीतिक शिक्षा और राष्ट्रवादी राजनीतिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते थे। और नेक्स्ट है भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में योगदान में क्या दिया, क्या योगदान दिया एनी बेसेंट और तिलक ने। इस आंदोलन ने 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन, स्वदेशी आंदोलन के दौरान अत्यधिक सरकारी दमन आदि कारणों से स्वतंत्रता संघर्ष में उत्पन्न शून्यता को समाप्त कर, समाप्त किया। मतलब क्या था, जो सूरत का विभाजन हुआ था जिसमें गरम दल नरम दल के बीच में और हिंदू मुस्लिम बीच में एकता जो खत्म हो, हो गई थी, और इसके कारण क्या हुआ था, एक स्वदेशी आंदोलन के दौरान जो सरकारी दमन के कारण भी जो स्वतंत्रता संघर्ष का आंदोलन है वो बिल्कुल ठप हो चुका था। और इस शून्यता के काल में एनी बेसेंट यानी और बाल गंगाधर तिलक ने होम रूलिंग आंदोलन के द्वारा इस शून्यता को भरने का काम किया। इसने शहरों और गांवों के मध्य संगठनात्मक संबंध स्थापित किए जो बाद के वर्षों में अति महत्वपूर्ण सिद्ध हुए। शहर और गांवों के बीच में जो कड़ी का काम किया। इसने स्वशासन के विचार को लोकप्रिय बनाकर देश में व्यापक जन समर्थन प्राप्त किया। तिलक और बेसेंट दोनों ने गर्मपंथियों को आईएनसी में शामिल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इन्हीं के प्रयास से मुस्लिम लीग के साथ लखनऊ समझौता 1916 में करने में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान है। मतलब क्या है, जो 1916 में गर्म दल और नरम दल के बीच में जो समझौता हुआ था और मुस्लिम और लीग और हिंदू हिंदू के बीच में जो समझौता हुआ था उनके करवाने में इसका महत्वपूर्ण योगदान था। गांधी जी द्वारा मार्च 1919 में रोलट एक्ट के विरुद्ध देश भर में सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत करने हेतु होम रूल लीग द्वारा निर्मित ढांचे का उपयोग किया गया। हालाँकि निम्नलिखित कारकों निम्नलिखित कारकों के परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ उन्नीस तक यह एक मृतप्राय हो गया। पहली बात हमने क्या देखा कि जो शून्यता थी उसको भरने का काम कर दिया। दूसरा क्या देखा, जो शहर और गाँव में मध्य संगठनात्मक संबंध स्थापित किए। तीसरा क्या था, इसने एक व्यापक राष्ट्रवादी समर्थक माहौल तैयार किया। चौथा, इसने जो लखनऊ समझौता हुआ था उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गांधी जी द्वारा मार्च 1919 में रोलट एक्ट के विरुद्ध देश भर में सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत हुई। नेक्स्ट हमारा है 1919 तक ये मृत प्राय कैसे हो गया। जुलाई जुलाई 1918 में सरकार द्वारा जो संवैधानिक सुधार एजेंडे को प्रकाशित किया गया, जिसने लीग में शामिल नरमपंथियों को संतुष्ट कर दिया। 1918 में एक सरकार ने क्या किया, एक संवैधानिक सुरक्षा संवैधानिक सुधार एजेंडे को प्रकाशित किया, जिसके कारण नरमपंथी क्या हो गए, संतुष्ट हो गए। इसके पश्चात वे किसी भी सैन्य आयोग आंदोलन में भाग नहीं लेना चाहते थे। एनी बेसेंट द्वारा संवैधानिक सुधारों के साथ साथ निष्क्रिय आंदोलन के संदर्भ में ढुलमुल रवैया अपनाया गया। उन्होंने न तो उन्हें स्वीकार किया और न ही इन्हें पूर्ण रूप से अस्वीकार किया। मतलब जो संवैधानिक सुधारों को प्रावधान थे, इसके प्रति जो एनी बेसेंट थी बिल्कुल निष्क्रिय हो गई थी। तिलक एक मानहानि मुकदमे की पैरवी हेतु इंग्लैंड चले गए थे और इस आंदोलन के महत्वपूर्ण अवधि के दौरान महीनों तक यहाँ उपस्थित नहीं रहे, जिसके परिणामस्वरूप नेतृत्व, आंदोलन नेतृत्वहीन हो गया। उन्नीस सौ सत्रह और अठारह के दौरान सांप्रदायिक दंगे हुए, जिसके कारण आंदोलन में व्याधान आया। हालाँकि वर्ष 1919 में यह आंदोलन मृत पाए हो मृत प्राय हो गया। इसने स्वतंत्रता संघर्ष को एक ऐसे समय में निरंतरता प्रदान की जब आईएनसी में संगठन और दिशा का अभाव था। इसने एक ऐसे राष्ट्रवादी ढांचे का निर्माण किया जिसका उपयोग गांधी जी द्वारा बाद में अंग्रेज़ों के विरुद्ध संचालित किए जाने वाले निष्क्रिय प्रतिरोध आंदोलन में किया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारण पर प्रकाश डालना है। इसकी प्रमुख कमजोरियाँ क्या थी? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह अंग्रेज़ों के शासन के विरुद्ध एक बड़ा विद्रोह था। इसकी शुरुआत मेरठ में कंपनी के भारतीय सैनिकों द्वारा किए गए विद्रोह से हुई। इसका तत्कालिक कारण सेना में एनफील्ड राइफल का प्रयोग किया जाना था। ऐसा माना जा रहा है इनके कारतूस को गाय और सूअर की चर्बी से बनाया गया। इसका तात्कालिक कारण सेना में एनफील्ड राइफल का प्रयोग था, क्योंकि ऐसा माना जाता है जो कारतूस थे वो सु गाय और सूअर की चर्बी से बनाए गए थे, जिन राइफल में मुँह के मुँह द्वारा काटा जाता था। इससे क्या हुआ, हिंदू और मुस्लिम सिपाही द्वारा भारी विरोध किया गया। और आर्थिक कारण थे, आपको हर बताना, हर क्वेश्चन में बताना है, अगर प्रभाव हो तो भी इन्हीं आयामों से लेना है। आर्थिक, राजनीतिक, प्रशासनिक और सामाजिक, धार्मिक अगर कोई कारण है तो ये भी कारक है, कारक भी बन सकते हैं और कारण भी बन सकते हैं। आर्थिक में क्या था, उनकी राजस्व की जो दरें थी वो अत्यधिक थी, जो व्यवस्था थी जिस प्रकार स्थायी बंदोबस्त, रेतवाड़ी, महालवाड़ी, वो भी शोषणकारी व्यवस्था थी। अगर भू राजस्व टाइम पे नहीं चुका पाते थे तो उनकी भूमि जब्त कर ली जाती थी। दूसरी बात, औद्योगिकरण के कारण जो शिल्पकार और हस्त शिल्पकियों का पतन हो गया और अंग्रेज़ों ने जो एक तरफ अठारह सौ तेरह के एक्ट में क्या एक पक्ष जो व्यापार नीति थी उसको कारण भी भारतीय उद्योग पर नकारात्मक प्रभाव हुआ और बेरोजगारी की संख्या बढ़ गई, जो आंदोलन का कारण प्रमुख कारण भी रहा है। राजनीतिक जो राजनीतिक कारण में क्या उनकी जो नीति थी, सहायक संधि थी या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की संधि थी आदि नीतियों के कारण राजाओं की जो राजनीतिक प्रतिनिष्ठा प्रतिष्ठा को प्रतिष्ठा को कमजोर किया, जिसके कारण वो भी अंग्रेजों का विरोध करने के लिए आतुर हुए। तीसरा प्रशासनिक कारण है, प्रशासन में जो भ्रष्टाचार था, पुलिस से छोटे अधिकारी के कारण व्यापक असंतोष उत्पन्न हुआ। तीसरा है सामाजिक और आर्थिक, धार्मिक। अंग्रेज़ों द्वारा सामाजिक धार्मिक सुधारों हेतु किए गए प्रयास, जैसे सती प्रथा का उन्मूलन, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन आदि, ईसाई मशीनरियों की कार्यपद्धति को रूढ़िवादी भारतीय द्वारा उनके सामाजिक और धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप के रूप में देखा जा रहा है। बाहरी घटनाओं का प्रभाव, कुछ विश्व की जो घटना है, जिस प्रकार इटली ने इथियोपिया को हरा दिया था और जापान ने रूस को हरा दिया था, इन घटनाओं का ऊपर भी एक भारत की जो आंदोलन है उसका भी एक सकारात्मक प्रभाव पड़ा। और हमारी कुछ घटनाएँ जिस प्रकार अफगान युद्ध हुआ था अठारह सौ बत्तीस से चालीस के बीच में, इसमें क्या हुआ था, अंग्रेज़ों ने निष्क्रियता की सिद्धांत को अपनाया, मतलब जो हस्तक्षेप के नीति थी उसको कम कर दिया। और पंजाब युद्ध भी जो पंद्रह सौ पैंतालीस से पंद्रह सौ उनचास तक, इसके कारण भी अठारह सौ सत्तावन क्रांति को बढ़ावा मिला। सिपाहियों के जो हमारा मेन पॉइंट था, जो राइफल थी, चर्बी वाली राइफल, उसके प्रयोग के कारण भी सैनिकों में विरोध हुआ। और दूसरे इसकी कमजोरी क्या थी, सीमित क्षेत्र था, ये पूरे भारत में नहीं फैला था, बल्कि इसका प्रसार दक्षिण भारत में था ही नहीं। दक्षिण अधिकांश पूर्वी और पश्चिमी भारत में क्षेत्र तक नहीं हो सका। सीमित भागीदारी, बड़े जमींदार और अधिकांश भारतीय शासकों ने इसमें भाग नहीं लिया, क्योंकि उनके हित अंग्रेजों द्वारा ही पूरे हो रहे थे। हैदराबाद के निजाम जैसे कुछ शासकों ने अंग्रेजों की सहायता भी की थी। साहूकार बड़े व्यापारियों का मानना था ब्रिटिश संरक्षण के अंतर्गत उनके हितों का बेहतर रूप से संरक्षण हो सकेगा। तीसरा कारण था भारतीयों के पास निम्न गुण गुणवत्ता वाले हथियार थे और संचार की व्यवस्था का अभाव था, जो एक दूसरे को संचेत संदेश पहुंचाने में असमर्थ बनाता था। प्रभावी नेतृत्व और एकीकृत विचारधारा का अभाव था। भारतीय जो नेताओं के बीच में ना तो एक एकीकृत विचारधारा थी और ना ही कोई उनके बीच में एक प्रभावी नेतृत्व था जो अब सभी संगठन पूरे सदस्यों को एक साथ ले सके। इस दमन के बावजूद अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने भारत में आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन के उदय का मार्ग प्रशस्त किया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध के लिए उत्तरदायी घटनाओं क्रम घटनाक्रम का विवरण देना है। Give an account give an account of developments that lead to the battle Plassey in अठारह सौ सत्तावन। मतलब क्या है, जो अठारह सौ सत्तावन की युद्ध हुआ है उसके लिए जो उत्तरदायित्व तो घटनाएं हुई हैं वो क्यों हुई हैं, इस साथ ही इसके ऐतिहासिक महत्व क्या है इस युद्ध के। अठारह सौ सत्तावन क्रांति हमको पता है सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच हुआ। कुछ कारण क्या है, अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में जो वार्तालाप में कमी और समझौते को लेकर, मतलब जो अंग्रेजों की नीतियाँ हैं वो सो को न मानने के कारण सिराजुद्दौला अंग्रेजों की आंखों में खटने खटकने लग गया था। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य लड़ा गया। यह उन युद्धों में से एक था जिसके कारण बंगाल पर अंग्रेज़ों को विजय प्राप्त हुई। युद्ध के लिए उत्तरदायी घटनाक्रमों की श्रृंखला इस प्रकार है। युद्ध के महत्वपूर्ण कारणों में से एक है ईस्ट इंडिया कंपनी और नवाब के मध्य व्यापार के उपयुक्त संचालन के संदर्भ में होने वाले व्यावसायिक टकराव था, क्योंकि कंपनी के अधिकारी अपने निजी व्यापार पर भी कर अदायगी से बचने के लिए दस्तकों का दुरुपयोग कर रहे थे। मुर्शिद कुली खां से लेकर अलीवर्दी खां तक बंगाल के सभी नवाब नवाबों ने दस्तक के दुरुपयोग को इस, इसमें क्या कारण बताया है जो घटनाक्रम है। युद्ध के महत्वपूर्ण कारणों में ईस्ट इंडिया कंपनी और नवाब के मध्य व्यापार के उपयुक्त संचालन के संदर्भ में होने वाला व्यावसायिक टकराव था, क्योंकि कंपनी के अधिकारी अपने निजी व्यापार पर भी अधिक कर अदायगी से बचने के लिए दस्तक का दुरुपयोग करते थे। जिस प्रकार जो राजा था, मुगल राजा फर्रुखसियर ने दस्तक का प्रावधान दिया हुआ था, इसके कारण जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे वो अपने निजी लाभ के लिए भी उन दस्तकों का दुरुपयोग करते थे, जिसके कारण ईस्ट इंडिया कंपनी या अंग्रेज़ों व नवाब के बीच में टकराव के लिए संभावित स्थिति उत्पन्न हुई। नेक्स्ट हमारा मुर्शिद कुली खान से लेकर अलीवर्दी खान तक बंगाल के सभी नवाबों ने दस्तक के दुरुपयोग को मजबूती से नियंत्रित किया। जो भूतपूर्व बंगाल नवाब थे मुर्शिद कुली खां चाहे अलीवर्दी खां, उन्होंने दस्तक के दुरुपयोग को नियंत्रित के लिए प्रयास किए। यद्यपि कंपनी इस नियंत्रण को अस्वीकार करने के लिए बाध्य थी, तथापि इसके कर्मचारी इस, इससे बचने और इसकी अवहेलना करने के लिए प्रत्येक अवसर का लाभ उठाते थे। इस मामले में तब तनाव उत्पन्न हो गया जब सिराजुद्दौला ने कंपनी सिराजुद्दौला ने कंपनी से उसी आधार पर व्यापार करने को कहा जैसा कि मुर्शिद कुली खां के शासनकाल में था, जब कंपनी को कोई रियायत नहीं दी गई थी। मतलब क्या कहा था सिराजुद्दौला ने? कहा कि वही प्रावधान लागू होंगे व्यापार के लिए जो प्रावधान मुर्शिद कुली खां के शासनकाल में थे। उस टाइम कंपनी को व्यापार करने के लिए कोई भी रियायतें प्रदान नहीं की गई थी, लेकिन कंपनी ने इस पर सहमत होने के बजाय कलकत्ता में प्रवेश करने वाली भारतीय वस्तुओं पर भारी शुल्क लगा दिए। इसके अतिरिक्त उन्होंने नवाब की अनुमति के बिना कलकत्ता की किलेबंदी भी शुरू कर दी, क्योंकि चंद्रनगर में फ्रांसीसी तैनात थे। जब नवाब के किलाबंदी को ढहाने के आदेश का केवल फ्रांसीसियों द्वारा ही पालन किया गया तो इसे नवाब ने अपनी संप्रभुता पर हमले के रूप में देखा। जब नवाब के किलाबंदी को ढहाने के आदेश का केवल फ्रांसीसियों द्वारा ही पालन किया गया तो नवाब ने अपनी संप्रभुता पर हमले के रूप में देखा गया। इसलिए नवाब ने कार्रवाई करते हुए कासिम बाजार में अंग्रेजी कारखाने को जब्त कर लिया और 20 जून सत्रह सौ छप्पन को फोर्ट विलियम पर कब्जा कर लिया, जहां ब्लैक होल ट्रेजेडी की घटना हुई। नवाब अपनी आसान जीत का जश्न मनाने के लिए कलकत्ता से लौट गया। हालाँकि ब्लैक होल की घटना के को लिए सिराजुद्दौला को जिम्मेदार मा, माना गया, जिसमें अनेकों अंग्रेज़ सैनिकों की एक कमरे में बंद होने के कारण, दम घुटने के कारण मौत हो गई थी। हालाँकि ब्रिटिश मद्रास से सहायता की प्रतीक्षा कर रहे थे। इस दौरान युद्ध के लिए प्लासी रवाना होने से पहले उन्होंने नवाब के प्रधान सेनापति मीर जाफ़र और उसके मुख्य खजांची राय दुर्लभ के साथ मिलकर एक षड्यंत्र तैयार किया। क्लाइव के नेतृत्व में लड़ाई अंग्रेज़ों ने अपने विश्वासघाती जाल के कारण जीती थी, जिसके तहत नवाब की सेना के अधिकांश हिस्से ने लड़ाई में कोई भाग नहीं लिया। क्यों? मीर जाफ़र ने क्या किया? विश्वासघात किया, जो कि नवाब का सेनापति था। यद्यपि यह युद्ध सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण नहीं था, क्योंकि इसमें अंग्रेज़ी सेना के द्वारा सैन्य श्रेष्ठता नहीं दिखाई गई थी। तथापि निम्नलिखित कारणों से इस युद्ध को भारतीय इतिहास में अत्यधिक महत्व प्राप्त हुआ। इस युद्ध ने निश्चित रूप से ईस्ट इंडिया कंपनी को एक आर्थिक इकाई से राजनीतिक सत्ता के रूप में स्थापित कर दिया। इसने बंगाल में ब्रिटिश आधिपत्य और अंततः पूरे भारत में ब्रिटिश विस्तार का मार्ग प्रशस्त किया। इसके अतिरिक्त बंगाल के समृद्ध राजस्व ने उन्हें एक मज़बूत सेना को संगठित करने के लिए, मतलब एक तो बंगाल का राजस्व पर अधिकार हो गया, दूसरा कंपनी का जो स्वरूप था आर्थिक इकाई से बदलकर राजनीतिक सत्ता के रूप में परिवर्तित कर दिया। तीसरा मतलब जो इसके टक्कर में थे फ्रांसीसी, उनको एक चुनौती देने में साबित, चुनौती देने के लिए एक निर्णायक साबित हुए। बंगाल पर नियंत्रण ने आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष में एक निर्णायक भूमिका निभाई। भविष्य में फ्रांसीसियों के अधिकार वाले क्षेत्र भी अंग्रेज़ों को प्राप्त हो गए। अंततः प्लासी की जीत ने कंपनी और उसके कर्मचारियों को बंगाल के असहाय लोगों की कीमत पर अथाह धन प्रवाह करने पर सक्षम बनाया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान प्राच्यवादी आंग्लवादी विवाद और उसके परिणामों की विवेचना कीजिए। उन्नीसवीं सदी के दौरान जो प्राच्यवादी थे, मतलब पश्चिमी साहित्यकार जिनको भारतीय साहित्य में रुचि थी, आंग्लवादी जो आंग्ली साहित्य में रुचि रखते उनके बीच में क्या विवाद था, इससे क्या परिणाम निकले। शैक्षणिक इतिहास से संबंधित लेखनों में 1820 से 1835 के मध्य की अवधि को प्राच्यवादी और आंग्लवादी विवाद कहा जाता है। 1820 से 1835 की अवधि के रूप में संदर्भित किया जाता है। शिक्षा को सरकार के एक लक्ष्य रूप में स्थापित करने की दिशा में अठारह सौ तेरह का अठारह चार्टर प्रथम प्रयास था शिक्षा क्षेत्र में। मतलब भारत में शिक्षा का विस्तार के लिए पहला प्रयास कौन सा था? अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट। इसने ब्रिटिश शक्ति शिक्षित भारतीयों के माध्यम से शिक्षा के प्रोत्साहन हेतु एक लाख रुपए के वार्षिक व्यय का प्रावधान किया था, किंतु इसे सुनिश्चित करने हेतु अपनाए जाने वाले तरीकों के संदर्भ में कोई दिशा निर्देश निर्धारित नहीं किए थे। इसने शिक्षा की प्रकृति और स्कूलों में शिक्षा के माध्यम के संदर्भ में विवाद उत्पन्न किया। प्राच्यवादियों ने शिक्षा के माध्यम के रूप में संस्कृत, जो प्राच्यवादी थे, उन्होंने क्या किया, जो शिक्षा को के लिए संस्कृत, अरबी, फारसी का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि यद्यपि सरकारी नौकरी प्राप्त करने हेतु तैयार करने छात्रों को पाश्चात्य विज्ञान और साहित्यिक शिक्षा प्राप्त की जानी चाहिए, तथापि प्रमुख बल पारंपरिक भारतीय शिक्षा के विस्तार पर दिया गया। आंग्लवादियों ने अंग्रेजी शिक्षा के लिए मतलब क्या क्या फर्क था। पहला तो जो प्राच्यवादी थे, भारत में जो स्थानीय भाषा थी उसी में शिक्षा देने के पक्षधर थे, लेकिन नौकरी के लिए उन्होंने क्या कहा कि पाश्चात्य विज्ञान और अंग्रेजी शिक्षा ज्ञान होना चाहिए, लेकिन आंग्लवादियों ने सिर्फ अंग्रेजी को ही महत्वपूर्ण माना। इसके कारण क्या अंत क्या प्रभाव हुई, जो लॉर्ड मकाले है, इसके समर्ण पत्र 1835 के माध्यम से इस विवाद का समाधान किया गया। इसने आंग्लवादियों के पक्ष का समर्थन किया। मकाले के सुझाव के पश्चात सरकार ने शीघ्र ही अंग्रेजी को स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा के माध्यम के रूप में अपना लिया। असंख्य प्राथमिक स्कूलों के स्थान पर अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा प्रदान करने वाले कुछ एक स्कूल और चार कॉलेजों की स्थापना की गई। इससे क्या हुआ, जन जो शिक्षा की शिक्षा की उपेक्षा की गई। यह अपेक्षा की गई कि शिक्षित भारतीयों द्वारा स्थानीय शिक्षा को बढ़ावा दिया जाएगा, जिससे पाश्चात्य विज्ञान और साहित्य का ज्ञान जन सामान्य तक पहुँच सकेगा। इस सिद्धांत को अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत कहते हैं। अधो जो ये सिद्धांत है ना, अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत, ये क्या होता है, इसमें क्या होता है कि जो ऊपर के लोग हैं उनको शिक्षित किया जाता है और जो नीचे के लोग हैं इससे जो पर लाभ है वो टपकता रहेगा। इसको कहते हैं अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत, थ्योरी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन। मतलब जो ज्ञान है यहीं से बारिश होगी, मतलब आप ऊपर वाले कुछ लोगों का विकास करें और इस विकास का कुछ हिस्सा नीचे वाले बहुत से लोगों तक पहुँच जाएगा। इसी को कहते हैं अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत। ये शिक्षा से संबंधित है, ये परी में एक बार पूछा भी हुआ है, अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत। और अगर अगर आगे देखें, आगे क्या है, शिक्षा के माध्यम से अंग्रेजी भाषा को अपनाए जाने से निकटवर्ती क्षेत्रों में ऐसे स्कूलों और कॉलेजों की स्थापना होने के बावजूद जन सामान्य अलग थलग हो गया। इसने भारतीयों के एक ऐसे वर्ग का निर्माण किया जो रक्त और रंग से भारतीय हो, किंतु विचार, सदाचार और बौद्धिक रूप से अंग्रेज हो। इस प्रकार इस वर्ग ने शासकों को उनके औपनिवेशिक हितों को आगे बढ़ाने में सहायता की। कुछ भारतीय लोगों को शिक्षित करने से शासकों को जनसामान्य को शिक्षित करने के अपने उत्तरदायित्व से मुक्त होने का अवसर प्राप्त हुआ, क्योंकि इससे शिक्षित भारतीयों पर छोड़ दिया गया। उनसे यह अपेक्षा की कि वे सुनिश्चित करेंगे कि जनसामान्य द्वारा औपनिवेशिक साम्राज्य का विरोध न किया जाए। हालाँकि शिक्षा की बदली व्यवस्था ने अनायास ही राष्ट्रवादियों के लिए भौतिक, सामाजिक और विज्ञान से संबंधित मूलभूत, हालाँकि मूलभूत साहित्य उपलब्ध करा दिए, जिससे सामाजिक विश्लेषण करने की उनकी क्षमता को बढ़ावा मिला। इसने जनसामान्य के मध्य लोकतंत्र, राष्ट्रवाद, सामाजिक आर्थिक स्थिति संबंधी विचारों का प्रचार करने में सहायता की। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के नरमपंथी चरण की सफलता, जो नरमपंथी है उसकी सफलता और विफलता पर चर्चा करनी। हमको पता है कि नरमपंथी का काल कहाँ से कहाँ तक था। हमको पता है कि 1907 के बाद पाँच छः के बाद जो बंगाल विभाजन हुआ तो गर्म दल का उदय हुआ और उन्नीस अठारह सौ पचासी से लेकर 1905 तक नरम दल का ही इतिहास रहा। भारतीय राष्ट्र राष्ट्रीय आंदोलन का नरमपंथी चरण अठारह सौ पचासी से 1905 तक राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के प्रथम दो दशकों को संदर्भित करता है। यह चरण दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, व्योमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता जैसे कांग्रेसी नेताओं की उदारवादी विचारधाराओं साधनों द्वारा निर्देशित था। इस इन्हें नरमपंथी नेताओं के रूप में जाना जाता था। नरमपंथी नेताओं की कुछ मांगों में देश में प्रशासनिक और विधायी सुधार हुए, सैन्य में कटौती हुई, मतलब सुधार भी हुए, सैन्य जो खर्च है उसमें कटौती हुई, प्रतिनिधिक संस्थानों की स्थापना आदि शामिल थे। सुधारों की मांग करने हेतु उनके द्वारा प्रार्थना पत्र, याचिकाओं, विरोध प्रदर्शन प्रदर्शनों विरोध प्रदर्शनों और बैठकों, प्रस्तावों और पर्चों आदि के शांतिपूर्ण संवैधानिक साधनों का प्रयोग किया गया। नरमपंथियों की कुछ सफलताएँ थी। अगर आप देखना चाहें सफलता क्या है, उन्होंने भारतीय सिविल सेवाओं की समस्या की जाँच करने हेतु लोक सेवा में उच्च और अधिक पदों के लिए भारतीयों के दावों की पूर्ति हेतु एक योजना प्रस्तुत करने के उद्देश्य से अठारह सौ छियासी में लोक सेवा आयोग एचिसन आयोग की स्थापना की गई थी। अठारह सौ बयासी में भारतीय परिषद अधिनियम पारित किया गया। भारतीय परिषद अधिनियम पारित किया गया, जिसमें न केवल ब्रिटिश परिषदों का विस्तार किया बल्कि इसमें गैर सरकारी सदस्यों के अनुपात में भी।
वृद्धि की। अठारह सौ तिरानवे में लंदन के साथ साथ भारत में भी सिविल सेवा परीक्षा के आयोजन की मांग की मांग करने लगी। भारत में भी सिविल सेवा मतलब आपको मेन बेसिक पॉइंट याद रखने हैं क्या क्या इनका प्रयास था कि एचिसन आयोग बना जो भारत की उच्च, जो उच्च स्तरीय परीक्षाएँ उनमें भारतीय भाग ले सकें। और इसने क्या जो विधान परिषद है उसमें उसमें भारतीय की सदस्यता में वृद्धि हो। तीसरा है सिविल सेवा परीक्षा का आयोजन भारत में हो, जिसके परिणाम स्वरूप अठारह सौ बयासी में ही लंदन में पहली बार परीक्षा हुई थी। और भारतीय व्यय के बेहतर प्रबंधन हेतु वेल्बी आयोग की नियुक्ति की थी अठारह सौ पचानवे में। दादा भाई नौरोजी जो धन धन निष्कासन सिद्धांत है, आर सी दत्त का इत्यादि जैसे नरमपंथी द्वारा आर्थिक आलोचना ने ब्रिटिश शासन के वास्तविक स्वरूप को जनता के सामने प्रस्तुत किया, जो कि एक शोषण का कारण बताता था। और नरमपंथियों ने लोगों में राष्ट्रवाद की भावना का सृजन किया और गोपाल कृष्ण गोखले, एम जी रानाडे जैसे समाज सुधारकों ने बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह का विरोध किया। विफलता क्या थी? नरमपंथियों के अधीन राष्ट्रीय आंदोलन में जनसामान्य को व्यापक रूप में शामिल नहीं किया गया था, क्योंकि वे जनसामान्य की क्षमता में विश्वास नहीं करते थे। ज्ञातव्य है कि महात्मा गांधी द्वारा जनसामान्य की क्षमता में पूर्ण विश्वास किया गया पहली बार, और उसने ही महिलाओं को आंदोलन में भागीदार बनाया। नरमपंथी चरण के दौरान राष्ट्रीय आंदोलन शहरों और कस्बों तक ही सीमित था। नरमपंथी चरण के दौरान आंदोलन शहरों और कस्बों तक सीमित था, जो छोटे क्षेत्र थे, गाँव थे, वहाँ तक नहीं फैला था। ये सामान्यतः सभागार कक्षों और परिचर्चा कक्षों तक सीमित थे। व्यापक रूप से जनसामान्य के साथ संपर्क स्थापित करने में सफल असफल रहे। नरमपंथी अति शांतिवादी थे, साथ ही उन्हें उनके द्वारा विदेशी शासन से पूर्णतः स्वतंत्रता की मांग भी नहीं की गई थी। उन्होंने अधिकांश अपने विचारों को पाश्चात्य राजनीतिक विचारधारा से ग्रहण किया, जिसने उन्हें जनसामान्य से अलग थलग कर दिया। सामाजिक संरचना के स्वरूप में नरमपंथियों के नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन का चरित्र <clears throat> संभ्रांतवादी था, जिसमें उनके नेताओं का संबंध जमींदार, वकील, बड़े व्यापारियों जैसे उच्च मध्यम वर्ग से था। नरमपंथियों की इस विफलता के बावजूद भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में उनका योगदान अधिक महत्वपूर्ण रहा। नेक्स्ट हमारा है, उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान भारत में सामाजिक सुधार आंदोलनों के प्रमुख उद्देश्य क्या थे? पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। उन्नीसवीं शताब्दी में जो सामाजिक सुधार आंदोलन थे, चाहे वो ब्रह्म समाज हो, चाहे राजा राम मोहन राय हो, चाहे आर्य समाज हो, इनके मुख्य उद्देश्य क्या थे? इन संबंध में कुछ प्रमुख सुधारों पर, प्रमुख सुधार आंदोलन पर प्रकाश डालिए।
भारतीय समाज में धार्मिक अंधविश्वास गहन रूप से व्याप्त था और अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान उत्तर प्रबोधन तर्कवाद से संपर्क, पाश्चात्य शिक्षा की शुरुआत, सामाजिक बौद्धिक क्रांति के परिणाम स्वरूप कुछ भारतीय प्रबुद्ध बुद्धिजीवियों द्वारा भारतीय पुनर्जागरण का विस्तार प्रसार किया गया। इसी का परिणाम है भारत में विभिन्न सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक सुधार हुए। इस आंदोलन के मुख्य उद्देश्य थे, थे सदाबहार पॉइंट है, जिस प्रकार जो समाज में व्याप्त कुरीतियाँ थी, जिस प्रकार सती प्रथा, कन्या शिशु हत्या, बाल विवाह, इनको समाप्त करना, विधवा पुनर्विवाह, महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करना, ऐसा करके महिलाओं को उद्धार करना। दूसरी बात, जातिगत भेदभाव की समाप्ति, अस्पृश्यता उन्मूलन के माध्यम से सामाजिक सौहार्द और समतावादी समाज को स्थापना करना। सभी कठोर सामाजिक परंपराओं और अप्रासंगिक रीति रिवाजों से युक्त भारतीय सुधार, समाज में सुधार करना। लोगों को उनकी समृद्ध भारतीय सांस्कृतिक विरासत आदि आदि के संबंध में भारतीय समाज में सुधार करना और भारतीयों के पुनर्जागरण और राष्ट्रवाद के विकास के लिए सामाजिक सुधार करना एक पूर्व शर्त थी। कुछ आंदोलन कौन कौन से हैं आप देखें, ब्रह्म समाज के बारे में बता सकते हैं, ईश्वर ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में बता सकते हैं, प्रार्थना समाज के बारे में बता सकते हैं, आर्य समाज के बारे में बता सकते हैं। अगर ब्रह्म समाज कॉमन है, अट्ठाईस अठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम द्वारा शुरू किया था, जिसका उद्देश्य सामाजिक कुरीतियों का उन्मूलन करना था, हिंदू धर्म का शुद्धिकरण करना था और इसने मूर्ति पूजा, बाल विवाह, सती प्रथा आदि का विरोध भी किया और विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया। ईश्वर विद्या चंद्र विद्या ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से विधवा पुनर्विवाह के लिए अठारह सौ छप्पन में एक एक्ट बना था, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। प्रार्थना समाज अठारह सौ छिहत्तर में डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग द्वारा की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य जाति व्यवस्था को कमजोर करना, महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करना, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन और पुरुष और महिलाओं के बीच में जो भेद है उसको कम करना, उन महिला और पुरुष की आयु, विवाह की आयु को बढ़ाना। आर्य समाज यह एक हिंदू धर्म सुधारवादी आंदोलन था, जिसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर को स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। इसने जबरन इस्लाम और ईसाई धर्म परिवर्तित हिंदुओं को हिंदू धर्म में समाविष्ट करने हेतु शुद्धि आंदोलन चलाया था और इसके प्रयास से भारत में दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय की स्थापना हुई। हमारा नेक्स्ट है रामकृष्ण परमहंस आंदोलन का विस्तार मुख्य रूप से रामकृष्ण मिशन के तत्वावधान में स्वामी विवेकानंद द्वारा किया गया।
विवेकानंद ने सेवा सिद्धांत यानी दरिद्र नारायण का सिद्धांत दिया, मतलब जो भगवान है वो दरिद्र लोग, गरीब लोग में ही निवास करते हैं, जिसका आशय सभी प्राणियों की सेवा करने से है। इसके द्वारा लोगों के उत्थान के लिए मानवीय राहत और सामाजिक कार्य किए गए, अंतर धार्मिक सद्भाव को प्रोत्साहित किया गया। सत्यशोधक समाज की शुरुआत ज्योतिबा फुले द्वारा अठारह सौ तिहत्तर में की गई थी। इसमें क्या था, शूद्र, अस्पृश्य जातियाँ, महिलाओं को उस जातियों के प्रभुत्व, ब्राह्मणवादी वर्षों के शोषण और उत्पीड़न से मुक्त कराने के उद्देश्य से की गई थी। नेक्स्ट हमारा है सर सैयद अहमद आंदोलन। सर सैयद अहमद खान द्वारा संचालित अलीगढ़ आंदोलन। इसने क्या था, मुसलमानों के जो भारतीय मुसलमानों में आधुनिक शिक्षा, रोजगार के अवसरों के माध्यम से भारतीय मुसलमानों का विकास करना, इसका मुख्य उद्देश्य इस्लाम के प्रति अपनी निष्ठा को कम किए बिना पर्दा प्रथा, बहुविवाह, विधवा पुनर्विवाह, महिलाओं की शिक्षा आदि से संबंधित सुधार करना था। इसी प्रकार के समाज, समाज सुधार आंदोलन दक्षिण भारत में प्रसारित हुए, जहां अठारह सौ चौंसठ में मद्रास में वेद समाज की स्थापना की गई, जिसके द्वारा जातिगत भेदभाव को समाप्त करने, विधवा पुनर्विवाह, महिलाओं की शिक्षा का समर्थन करने। इसी प्रकार श्री नारायण गुरु, श्री नारायण गुरु ने श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना की और जो जाति व्यवस्था को में भेदभाव था, महिलाओं के साथ भेदभाव था, उसका विरोध किया। इसी समय थियोसोफिकल सोसाइटी, मुस्लिम, सिख और पारसी सुधार आंदोलन के तहत कई आंदोलन भी आरंभ हुए, जिन्होंने राष्ट्रीय निर्माण और राजनीतिक, राष्ट्रीय आर्थिक सुधार के लिए प्रयास किए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, असहयोग आंदोलन को भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में एक युगांतरकारी घटना माना जाता है। जो 1920 में असहयोग आंदोलन था, इसको एक युगांतरकारी घटना माना जाता है। इसके ऊपर टिप्पणी लिखनी है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई सुझाव है तो कमेंट में लिखें। धन्यवाद दोस्तों।